हेलो एंड welcome friends, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ about compliances for private limited company. दोस्तों, अगर आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ओन करते हो, आपकी अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, तो आपके लिए जानना ज़रूरी है कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाने के बाद एनुअली उसके रिटर्न फाइल्स करने पड़ते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कंफ्यूज्ड हैं, अरे इनकम टैक्स रिटर्न फाइल होता है, रिटर्न फाइल का मतलब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल होता है, ऐसा समझते हैं लोग, लेकिन ये सही बात नहीं है दोस्तों। रिटर्न फाइल का मतलब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं होता। इनकम टैक्स को भी रिटर्न फाइल बोलते हैं, लेकिन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए जो है ना रिटर्न फाइल्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। वो क्या होते हैं मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जब आप रजिस्टर करते हो तो आपको ये समझना है कि हर साल आपको दो रिटर्न फाइल करने होते हैं। एक होता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का और एक होता है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज का। ठीक है, ये दो रिटर्न फाइल ज़रूरी है। अब हम डिटेल में समझते हैं कि इसको कैसे किया जा सकता है। आगे बढ़ने से पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर आप ये आर ओ सी रिटर्न्स या इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करवाना चाहते हो तो हमारा नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। और दोस्तों, कैसा है पता है कि आर ओ सी और इनकम टैक्स के अलावा भी कुछ रिटर्न फाइल्स हैं जिसके बारे में हम एकदम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। एक होता है डी जी एफ टी का। डी जी एफ टी मीन्स अगर आपके पास इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस है या जिसको इम्पोर्टर एक्सपोर्टर कोड कहा जाता है तो उसको अपडेट करना। अगर आपके पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन है तो उसको हर मंथ तो आपको फाइलिंग करनी है, प्लस एक एनुअल फाइलिंग करनी है। अगर आपके पास F S S A I registration है, फूड लाइसेंस है, तो उसको हर साल रिन्यू करना होता है। शॉप एक्ट लाइसेंस है उसका रिन्यूअल होता है। प्रोफेशनल टैक्स है तो उसका फाइलिंग होता है, रिटर्न फाइलिंग प्लस टैक्स भी पे करना होता है। तो ये एडिशनल है इनकम टैक्स और आरओसी रिटर्न से। अब लोग बहुत सारे ऐसे सोचते हैं ये आरओसी रिटर्न क्या है। तो दोस्तों, आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना रहे हो तो ये कंपनी का जो रजिस्ट्रेशन है ये आपको रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज करके दे रहे हैं। ठीक है, तो जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी जब रजिस्ट्रेशन आपको करके दे रहे हैं, मतलब कि वो आपको सर्टिफिकेट इशू करके दे रहे हैं, तो उनको आपको इन्फॉर्म करना है, इंटीमेट करना है कि आपकी कंपनी ने एक साल में क्या काम किया। अब ये जो काम किया इसके अंदर आपको जो है क्या क्या फाइलिंग करनी है ये भी मैं डिटेल में बताऊंगा। एक तो आपको डिन नंबर का केवाईसी करना है। आपको जब आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाते हो तो आपको डीआईएन नंबर मिलता है, जिसको डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर बोलते हैं। इसका केवाईसी करना है आपको, समझ लीजिए रिन्यूअल करना है। ये हर साल करना होता है।
अप्रैल से लेके सितंबर के बीच। थर्टी सितंबर लास्ट डेट है। अगर आपने थर्टी सितंबर को नहीं किया तो पाँच हज़ार रुपये पेनल्टी लगेगी, ठीक है। उसके बाद में सेकेंड डॉक्यूमेंट जो आपको देना है वो है A O C four. A O C four जो है वो तीस अक्टूबर से पहले देना है, ठीक है। और इसके अंदर ऑडिट रिपोर्ट वगैरह देना है। ऑडिट रिपोर्ट का कॉन्सेप्ट के बारे में मैं आगे बताने वाला हूँ आपको। और एम जी टी सेवन, ठीक है, अगर आपकी कंपनी ओ पी सी है, मतलब वन पर्सन कंपनी है या स्मॉल कंपनी है, तो आपको M G T seven A देना है। अगर आपकी कंपनी नॉर्मल प्राइवेट लिमिटेड है तो एम जी टी सेवन देना है। इसकी फाइलिंग की लास्ट डेट तीस सितंबर है। इन तारीख पे फाइल ना करने से सौ रुपये पर डे का पेनल्टी है। अब हम बात करेंगे about the income tax return. दोस्तों, इनकम टैक्स रिटर्न जो है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का, वो इतना सिंपल नहीं होता जितना सिंपल इंडिविजुअल का होता है। तो सबसे पहले तो प्रिपरेशन ऑफ अकाउंट्स है, अकाउंट्स पूरे बनाने पड़ेंगे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के, क्या किया आपने। उसके बाद में पेमेंट ऑफ टैक्सेस, जो भी टैक्स की लाइबिलिटी आ रही है वो पे करना है। रिकन्सिलिएशन, अभी जो रिकन्सिलिएशन है ये क्या है दोस्तों, आपके बैंक स्टेटमेंट से, आपके जीएसटी रिटर्न से आपके अकाउंट्स को रिकनसाइल किया जाएगा। अगर आपने जीएसटी में 10 लाख का टर्नओवर दिखाया है तो आपको इनकम टैक्स में भी मिनिमम उतना तो दिखाना ही पड़ेगा, तो वो दोनों सेम होने चाहिए। Filing of company returns, company के रिटर्न्स को फाइल किया जाए। फाइलिंग ऑफ डायरेक्टर रिटर्न्स, अब जो डायरेक्टर्स है कंपनी के उनके भी पर्सनल इनकम टैक्स रिटर्न्स को फाइल करना ज़रूरी है, क्योंकि आप एक कंपनी में डायरेक्टर हो। अब ये तो इनकम टैक्स का हो गया। अब ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ ऑडिट है, ये कॉन्सेप्ट ऑफ ऑडिट क्या है दोस्तों, एक होता है स्टेट्यूटरी ऑडिट, एक होता है कंपलसरी ऑडिट। तो स्टेट्यूटरी ऑडिट हर एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को करवाना ज़रूरी है। जी हाँ, अगर आपने लॉस भी किया, ज़ीरो इनकम है आपकी, तो भी आपको स्टेट्यूटरी ऑडिट करवाना कंपलसरी है। कंपलसरी ऑडिट, कंपलसरी ऑडिट कब होता है पता है आपको? जब आप एक थ्रेशहोल्ड ऑफ टर्नओवर से ज़्यादा जा रहे हो। जैसे कि जितना मैं समझता हूँ अभी वो टर्नओवर टू करोड़ रुपीज़ है, ठीक है, तो टू करोड़ से ज़्यादा अगर आप जा रहे हो तो आपको कंपलसरी ऑडिट करवाना पड़ेगा। और आपको अगर रिटर्न फाइलिंग्स करना है, इनकम टैक्स रिटर्न करना है, तो स्क्रीन पे दिए हुए आप हमारे नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अब डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगते हैं ये रिटर्न फाइलिंग के लिए? आपको लगेगा बैंक स्टेटमेंट कंपनी का, copy of purchase and sales summary, GST returns का कॉपी। ये डॉक्यूमेंट्स अगर आप देंगे तो हम आपके लिए कंपनी के रिटर्न्स फाइल करके दे सकते हैं। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है जो याद रखना है कि कंपनी रिटर्न फ़ाइल करने के समय डिजिटल सिग्नेचर का इस्तेमाल होता है तो जो डिजिटल सिग्नेचर है वो वैलिड होनी चाहिए। डिजिटल सिग्नेचर तीन दो साल में रिन्यू करनी पड़ती है तो अगर वो एक्सपायर हो गई है तो रिटर्न फाइलिंग से पहले ही उसे रिन्यू करवा लिया जाए। तो दोस्तों, ये रिटर्न फाइलिंग अगर आप नहीं करवाते हैं दो साल तक तो आपकी कंपनी को रजिस्ट्रार स्ट्राइक ऑफ़ कर देंगे। स्ट्राइक ऑफ़ का मतलब है वो कंपनी कैंसिल हो जाएगी और इसकी वजह से आपका बैंक अकाउंट भी फ्रीज हो जाएगा, जो आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का या ओपीसी का है। उसके बाद में आप पाँच साल के लिए बैंड हो जाओगे। आप कोई नवी कंपनी नहीं बना सकते प्राइवेट लिमिटेड और कोई एग्जिस्टिंग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में डायरेक्टर भी नहीं बन सकते अगले पाँच सालों तक। ड्यू डेट्स आपको वापस से याद दिला दूँ एमसीए की मतलब जो रजिस्टर ऑफ़ कंपनीज़ की फाइलिंग की ड्यू डेट 30 सितंबर और 30 अक्टूबर है। इनकम टैक्स की नॉर्मल ड्यू डेट 31 जुलाई है। कोविड की वजह से उसे एक्सटेंड किया गया है। नॉर्मली 31 जुलाई होती है। एमसीए के फाइलिंग्स और आरओसी की फाइलिंग्स का मैं एक एग्जाम्पल कॉस्ट भी आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में। एमसीए की फाइलिंग में जो डिन रिन्यूअल है, उसका कॉस्ट होता है दो हज़ार रुपये फ़र्स्ट ईयर का और पाँच सौ रुपये सेकेंड ईयर का। कुछ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स या कंसल्टेंट्स दो हज़ार रुपये की जगह पाँच हज़ार रुपये भी लेते हैं, पाँच सौ रुपये की जगह पे दो हज़ार रुपये तक भी लेते हैं। लेकिन अगर मैं करके दे रहा हूँ तो मैं ये कॉस्ट लेता हूँ। एम जी टी सेवन का मिनिमम जो है वो पंद्रह सौ रुपये और ए ओ सी फोर का मिनिमम ढाई हज़ार रुपये ये कॉस्ट लिए जाते। तो ये तो कंपनी के आर ओ सी रिटर्न्स की कॉस्ट है। इनकम टैक्स रिटर्न्स का मिनिमम, बेयर मिनिमम ढाई हज़ार रुपये से लेके दस हज़ार रुपये तक लेते हैं। प्रिपरेशन ऑफ़ अकाउंट्स का मिनिमम अगर ज़ीरो अकाउंट्स है, कुछ भी हुआ नहीं है कंपनी में, तो ढाई हज़ार रुपये तक लेते हैं। और उसके अलावा डिपेंड्स कितने अकाउंट्स हैं, तो अकाउंट्स आपको महँगे भी पड़ सकते हैं। ढाई हज़ार रुपये पर मंथ भी हो सकता है, लेकिन ये जो मैंने दिया है वो ढाई हज़ार रुपये पर ईयर है। ऑडिट का depending upon your chartered accountant, उस पर ये डिपेंड करता है। अगर आप एक सिंपल आपका नील है ऑडिट, तो हो सकता है आप तीन से चार हज़ार रुपये के बीच में ऑडिट फ़ीस दे सकते हो। और नॉर्मली अगर आपका अच्छा ट्रांजैक्शन हो रहा है तो मिनिमम चार्टर्ड अकाउंटेंट्स दस हज़ार रुपये ऑडिट फ़ीस लेते हैं पर ईयर।
तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। अगर आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के ओनर हैं और उसकी आप रिटर्न फाइलिंग करवाना चाहते हो तो स्क्रीन पे हमारा नंबर है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। हम आपकी मदद करेंगे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के return filings, income tax returns करवा के देने में, चाहे आप इंडिया में कहीं भी हो, नो प्रॉब्लम। आपको जस्ट एक कॉल करना है, डिस्कस करना है और आपको मिलेगी बेस्ट सर्विस। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पे न्यू आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की रिटर्न फाइलिंग्स के बारे में अगर आपको कोई क्वेश्चंस है, कोई आपके मन में सवाल है, तो वो भी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। मुझे आप अगर आप क्यूरीज आप भेजना चाहते हो तो मेरा नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो कभी भी, लेकिन मैं रिप्लाई करूँगा सुबह दस बजे से लेके शाम के छः बजे तक। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye, take care, have a nice day.